रजस्तान के बीकानेर में भारत-पाकिस्तान बॉर्डर पर कैमरों से लेस ड्रोन मिला है जिसके बाद से सुरक्षा एजनसी आलट मोट पर है सुर्शा मिले पर बीएसफ और पुलिस के अधिकारी भी जांच के लिए मौके पर पहुचे और ड्रोन को जब्त कर लिया है ये ड्रोन बीकानेर से लेके खाजू वाला के रोही इलाके में मिला है भारत-पाकिस्तान बॉर्डर सुरक्षा के लिहाज से बेहत समयधनशील है यहां हमेशा सुरक्षा जनसियों का पैरा रहता है ऐसे में ड्रोन का बॉर्डर के अंदर घुसना एक बड़ी सुरक्षा चूपाना जा रहा है ये ड्रोन बॉर्डर पर तारबंदी से लगभख एक किलोमीटर की दूरी पर नीलकंट पोस्ट के छे बीजेम गाउं के पास मिला BSF की 114 बटालियन की अधिकारियों के मताबिक ये ड्रोन पाकिस्तान से आकर मुम्ताच नाम के एक किसान के खेत में गिरा है तो पहर करीब 12 बजे मुहम्मद अलादीन अपनी भेड और बकरियों को लेकर चराने गया था इस दौरान उसे ड्रोन दिखा, ड्रोन देखने के बाद अलादीन ने काउं के ही मुम्ताच अलादीन नाम के व्यक्ति को इसकी जानकारी दी मुम्ताच ने इसकी सूशना, BSF और पुलिस वालों को दी, सूशना पाकर मौके पर पहुची पुलिस की टीम ने ड्रोन जब्त कर लिया है जिसके बाद सर्च अभ्यान जो है वो चलाया गया अधिकारियों को आशंका है कि आसपास के इलाके में ड्रोक फेकने के बाद ये ड्रोन वापस नहीं लोट पाया होगा तो विकानेर के बाॉर्डर पर मिला पाकिस्तानी ड्रोन और कैमरो से लैस है ये पुरा ड्रोन अब ये आशंका जदाई जो आ रही है सुरक्षा अजिंसियों की तरफ से कि हो सकता है आसपास के इलाकों में ड्रोक फेकने के बाद ये ड्रोन वापस नहीं जा पाया हो और फिर एक खेत में जाकर गिर गया हो पाकिस्तानी ड्रोन पाकिस्तान से आकर खेत में गिरा ये ड्रोन और आप ड्रोन में देख सकते हैं चारों तरफ कैमरे लगे हुए हैं और सुरक्षा के लिहास से इस पूरे मामले को लेकर जाच की जा रही है एक किसान के खेत में ये ड्रोन पड़ा मिला जिसकी जानकारी किसान के तरफ से बियसेफ के जवानों को दी गई जिसके बाद पूरे मामले को लेकर पुलिस, प्रिशासन और सुरक्षा जिल्सियों की तरफ से जाच की गई बॉर्डर का एरिया, इसलिए सकती बहुत जादा यहां रहती है, पाकिस्तान से आकर खेत में ये ड्रोन गिरा, और कई बार हमने देखा है, ड्रोन के सर ये नशा तसकरी की जा रही है, यहां तमाम चीज यहां, फिर हत्यार यहां हमने जम्मु कश्मीर में देखा है, कई बा राजिश पाकिस्तान की तरफ से रची जा चुकी है.